हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी 5.6 में। आज हम आप सभी लोगों को बीजीय व्यंजकों का मान निकालना सिखाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से आपको बताएंगे, आपको समझ में भी आ जाएगा। पहला प्रश्न है, देखिए, निम्नांकित व्यंजकों के मान यक्स बराबर थ्री के लिए क्या होगा, यानी यक्स बराबर थ्री के लिए ज्ञात कीजिए। इसका कहने का मतलब है प्रश्न में जहाँ पर यक्स होगा वहाँ पर आपको क्या तीन लिख देना होगा। जैसे देखिए पहला प्रश्न है सेवन एक्स माइनस फाइव लिखा हुआ है, इसका मान आपको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए यक्स है, यक्स की जगह पर आपको क्या लिखना है, तीन लिख देना है, यानी थ्री लिखना है, क्योंकि यहाँ पर बोला है यक्स बराबर आपको थ्री लिखना है। तो चलिए इसमें हम लोग यक्स बराबर थ्री लिखकर सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर सेवन इंटू एक्स, सात एक्स लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है सेवन इंटू एक्स। तो इसे आप इस तरह से लिखेंगे, सात गुणे एक्स बराबर क्या लिखना है, एक्स बराबर तीन लिख देना है। तो एक्स की जगह पर हम क्या लिख देंगे, थ्री हो जाएगा, तो सेवन इंटू थ्री हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए माइनस पाँच लिखा हुआ है, तो हम भी क्या लिख देंगे, माइनस पाँच लिख देंगे। अब इसे आसानी से सरल कर लीजिए, सात तरीके कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। इसके बाद माइनस पाँच लिखा हुआ तो माइनस पाँच लिख दीजिए। अब आप इक्कीस में से आप अगर पाँच घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका, सोलह आ जाएगा। कितना, सोलह आ जाएगा। तो यहाँ पर आप सोलह लिख देंगे, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ पहला सवाल आपको जरूर समझ में आया होगा। दूसरा सवाल है आपका, देखिए पैंतीस माइनस टू एक्स का पावर थ्री है, क्या पैंतीस माइनस टू एक्स का पावर थ्री है, तो यक्स का की जगह पर हमें क्या लिखना है, तीन लिख देना है। यक्स की जगह पर हमें क्या लिखना है, तीन लिख देना है। तो कैसे लिखना है आप लोग ध्यान से देखिएगा। पैंतीस है तो पैंतीस ही लिख दीजिएगा, माइनस का चिन्ह है तो माइनस लगाइएगा, इसके बाद दो लिखा है तो दो लिख दीजिएगा। यक्स की जगह पर हमें क्या लिखना है, तीन लिखना है, क्योंकि यक्स बराबर थ्री बोला है प्रश्न में कि यक्स की जगह पर आप क्या तीन लिखिए। तो यहाँ पर यक्स है तो टू इंटू यक्स पावर थ्री है, तो हम क्या लिखेंगे, टू इंटू यक्स की जगह पर हम लोग तीन लिख देंगे, तो यहाँ पर तीन लिख देंगे। यक्स का पावर थ्री था तो तीन का भाई पावर हम क्या लिख देंगे, थ्री कर देंगे। आशा करता हूँ ये चीज़ आपको ज़रूर समझ में आई होगी। इसके बाद इसे हम लोग क्या सॉल्व कर लेंगे, पैंतीस है तो पैंतीस लिख देंगे। इसके बाद माइनस टू इंटू थ्री का पावर थ्री है, थ्री का पावर थ्री का मतलब क्या होता है, तीन का गुणा तीन बार, यानी three into three into three. तो जब तीन का गुणा आप तीन बार करेंगे, जैसे यहाँ पर देख लीजिए three into three into three, तो तीन त्रिक का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसके बाद फिर आप तीन का गुणा करेंगे तो नौ त्रिक कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, पैंतीस माइनस टू इंटू कितना, थ्री का पावर थ्री था तो तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। क्योंकि थ्री का पावर थ्री का मतलब क्या होता है, तीन का गुणा तीन बार, तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो तीन त्रिक का नौ हुआ, नौ त्रिक कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। तो वही सत्ताईस हमने यहाँ पर लिख दिया।
अब इसे और इसका थोड़ा अगला स्टेप करिए, पैंतीस है तो पैंतीस लिख दीजिएगा, माइनस का चिन्ह लगाइए, टू इंटू सत्ताईस यानी दो गुणे सत्ताईस जब आप करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, चौवन आ जाएगा। दो सत्त कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, हासिल आपका एक, दो दूना चार एक पाँच हो जाएगा। तो दो टू इंटू सत्ताईस कितना होगा, चौवन होगा। अब आप क्या करेंगे, पैंतीस माइनस चौवन इसे आप घटा लेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा। चौवन में से आप पैंतीस घटाइए तो कितना आएगा, उन्नीस आएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगेगा, क्योंकि जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होती है जोड़ और घटाव में उसी का चिन्ह यहाँ पर लग जाता है, तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगेगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आप सभी लोगों को यह तरीका जरूर समझ में आया होगा। दूसरा प्रश्न है, आप लोग ध्यान से समझिएगा। प्रश्न है कि ए बराबर माइनस टू रखने पर, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, आप लोग ध्यान से समझेंगे तो जरूर समझ में आ जाएगा। पहला प्रश्न है, देखिए five A square plus four A minus two लिखा हुआ है। कह रहा है कि ए बराबर आपको माइनस टू रखना है, यानी जहाँ पर प्रश्न में ए है वहाँ पर आपको माइनस टू लिख देना है। तो कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखिएगा। फाइव ए स्क्वायर लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या होगा, फाइव इंटू ए स्क्वायर है। तो फाइव इंटू ए की जगह पर हम क्या लिख देंगे, माइनस टू लिख देंगे। तो यहाँ पर हम क्या माइनस टू लिख देंगे। ए का पावर टू था तो हम लोग माइनस टू का भी पावर टू लिख देंगे। इसके बाद प्लस फोर ए लिखा हुआ है तो हम लोग भी क्या लिखेंगे, प्लस फोर, फोर ए का मतलब फोर इंटू ए है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, फोर इंटू ए की जगह पर माइनस टू रखना है तो यहाँ पर हम फोर इंटू माइनस टू लिख देंगे। इसके बाद माइनस टू है तो यहाँ पर हम लोग क्या माइनस टू लिख देंगे। अब इसे आप आसानी से सॉल्व कर लेंगे। फाइव इंटू माइनस टू को पावर टू है, माइनस टू को पावर टू का मतलब क्या हो जाएगा, minus two into minus two, क्या minus two into minus two, तो दो दूना चार हो जाएगा और माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, five into minus two into minus two कितना हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा। इसके बाद माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर जब प्लस होगा तो लिखने की कोई आवश्यकता प्लस की नहीं है। इसके बाद यहाँ पर प्लस है तो इसे देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, plus four into minus two लिखा हुआ है, क्या plus four into minus two लिखा हुआ है। तो पहले आप चार का गुणा दो में कर लीजिए, चार दूना कितना हो जाएगा, यहाँ पर आठ हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए प्लस फोर है इंटू माइनस टू है, तो प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, हमेशा माइनस ही होगा, हमेशा क्या होगा, माइनस होगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए माइनस टू लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम लोग माइनस टू लिख देंगे। इतना स्टेप हम लोगों का कंप्लीट हो गया। अब इसका अगला स्टेप आपको करके बताता हूँ। पाँच चौके कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, तो यहाँ पर आप बीस लिख देंगे। इसके बाद माइनस एट माइनस टू लिखा हुआ तो उसे उसी तरह लिख लें, माइनस एट माइनस टू। अब देखिए बीस में से आप आठ घटाएंगे कितना आ जाएगा, जब बीस में से आठ घटाएंगे बारह आ जाएगा, फिर बारह में से आप माइनस दो करेंगे कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। बारह में से माइनस दो करेंगे आपका कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको ये चीज़ जरूर समझ में आई होगी। ये आपका दूसरा सवाल है, इसे भी आप लोग ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर भी क्या ए बराबर आपको माइनस टू रखना है, यानी जहाँ पर ए है वहाँ पर आपको क्या माइनस टू लिख देना है। तो पहला सवाल यहाँ पर देखिए, दूसरा सवाल ए का power three plus four A, A का power two plus three A minus seven लिखा हुआ है। तो जहाँ पर ए है वहाँ पर माइनस टू रखना है। तो यहाँ पर देखिए कैसे लिखेंगे, ए का पावर थ्री यानी ए की जगह पर हमें माइनस टू लिखना है, तो माइनस टू को पावर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। इसके बाद प्लस का चिन्ह लिखा हुआ है तो प्लस लगाएंगे। फोर ए पावर टू लिखा हुआ है यानी फोर इंटू ए का मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस टू का पावर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। यानी ए का पावर टू था तो ए की जगह पर माइनस टू लिखना है तो माइनस टू का पावर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इसके बाद प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह लगाएंगे। थ्री ए लिखा हुआ है तो थ्री इंटू क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। जहाँ पर ए है वहाँ पर हमें क्या माइनस टू लिखना है। इसके बाद माइनस सेवन है तो यहाँ पर हम लोग क्या माइनस सेवन लिख देंगे। आशा करता हूँ ये इतनी चीज़ आपको जरूर समझ में आई होगी। अब इसे हम लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। माइनस टू का पावर थ्री का मतलब क्या है, minus two into minus two into minus two. जब आप इसका गुणा तीन बार करेंगे तो minus two into minus two पहले आप करेंगे, दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। फिर चार का गुणा आप माइनस दो में करेंगे कितना हो जाएगा, चार दूना आठ हो जाएगा। तो प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा। इसे आपको न समझ में आया हो तो यहाँ पर मैं लिख कर समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए माइनस टू को पावर थ्री था तो minus two into minus two into minus two यानी माइनस टू को गुणा आपको तीन बार करना है। तो दो दूना पहले कितना हो जाएगा आपका, चार हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो उसे लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर चार का गुणा आप माइनस दो में करेंगे, चार दूना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यही चीज़ मैं यहाँ पर लिखा हूँ, इतनी चीज़ आपको जरूर समझ में आई होगी। इसके बाद यहाँ पर देखिए plus four into minus two को पावर टू लिखा हुआ है, क्या plus four into minus two को पावर टू लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए आप प्लस फोर लिख लेंगे, इंटू का चिन्ह है तो इंटू का चिन्ह लगाइएगा। माइनस टू को पावर टू को मतलब क्या हो जाएगा, minus two into minus two, तो दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो दो दूना कितना होगा आपका, चार होगा, तो यहाँ पर आप चार लिखिएगा। जब प्लस चार में आएगा तो यहाँ पर प्लस लिखने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। आशा करता हूँ आपको ये चीज़ जरूर समझ में आई होगी। इसके बाद plus three into minus two लिखा हुआ है, क्या plus three into minus two, तो तीन का गुणा आप पहले दो में कर लीजिए, तीन दूना कितना हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए किसका चिन्ह लगेगा, यहाँ पर प्लस गुणे माइनस क्या होगा, माइनस होगा, प्लस गुणे माइनस क्या होगा, माइनस होगा, तो कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स। इसके बाद यहाँ पर देखिए माइनस सेवन लिखा हुआ है तो माइनस सेवन आप भी लिख देंगे।
अब इसे आप आसानी से सॉल्व कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए कितना लिखा हुआ है, minus eight plus four into four लिखा हुआ है। क्या minus eight plus four into four लिखा हुआ है। इसे आप क्या लिखेंगे, माइनस एट प्लस आपका क्या हो जाएगा, चार गुणे चार कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। इसके बाद माइनस सिक्स और माइनस सेवन लिखा हुआ है तो आप भी लिख लीजिएगा माइनस सिक्स और माइनस सेवन। अब आप अगला स्टेप आप इसका करेंगे, माइनस एट प्लस सोलह लिखा हुआ है। क्या माइनस एट प्लस सोलह लिखा हुआ है, यानी घटेगा तो सोलह में से आप जब आप आठ घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, आठ हो जाएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, प्लस का चिन्ह लगेगा, क्योंकि जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लगता है। तो यहाँ पर प्लस लिखने की कोई आवश्यकता नहीं होगी, वो ऑटोमेटिक प्लस में माना जाएगा। अगला स्टेप आप देखिए इसमें करेंगे क्या हो जाएगा, इतना आपका काम हो गया, माइनस सिक्स माइनस सेवन लिखा हुआ है तो यहाँ पर माइनस सिक्स माइनस सेवन लिख लेंगे। आपको स्टेप टू स्टेप वाइज आपको समझाता हुआ चल रहा हूँ जिसे आपको आसानी से समझ में आ जाए। अब आप देखिए आठ माइनस छः लिखा हुआ है, फिर माइनस सात लिखा हुआ है, तो आठ में से आप छः घटाएंगे कितना आ जाएगा आपका, दो आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। दो में से माइनस सात जब आप घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, यानी दो में से जब आप माइनस सात घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, माइनस पाँच आ जाएगा। अगर ये चिन्ह समझ में आए तो मैं स्टेप टू स्टेप बता देता हूँ। आठ में से आप छः घटाए कितना आ गया आपका, आपका आठ में से जब आप छः घटाएंगे तो यहाँ पर माइनस दो आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या प्लस दो आएगा, सॉरी आठ माइनस छः आप करेंगे कितना आ जाएगा, प्लस दो आ जाएगा। इसके बाद माइनस सेवन बच रहा है तो माइनस सेवन लिख देंगे। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस दो और माइनस सेवन, यानी आपको प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस होगा तो घटाना होगा। दो में से आप सात को घटाना है तो सबसे सरल आप सात में से दो घटाएंगे कितना आ जाएगा आपका, पाँच आ जाएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लगता है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको सारे सवाल जरूर समझ में आए होंगे। इसी प्रकार के मददफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।